साथियों नमस्कार। साथियों, आज श्रावण मास का पहला सोमवार है, वर्ष 2023 का। आप सभी का हमारे चैनल Gyan And knowledge में सादर अभिनंदन है, स्वागत है। और आज जो परिचर्चा का विषय है वो भगवान शिव ही है कि सत्यम शिवम सुंदरम का मूल आधार क्या है, मूल एनवायरमेंटल और प्राकृतिक आधार क्या है, और हम उनको 36 जैविक पदार्थों को ही क्यों अर्पित करते हैं जिसमें दूध प्रमुख है। इसका क्या विशेष कारण है? क्या कोई वैज्ञानिक कारण है या हमारी एक आधारभूत परंपरा है? इस पे manthan है, आप भी सुनिए कि हर घर में, हर एक किलोमीटर में हम भगवान शिव जी के लिंगों को क्यों स्थापित करते चले आए हैं आदि अनादि और अखंडनीय काल से। इस पे पर चर्चा है, थोड़ा सुनिए और बहुत ही ज्ञानवर्धक ये एक manthan भी है। ये चलता रहेगा और पूरे श्रावण मास में, सावन मास में चलता रहेगा और इसका जो लास्ट में मैं इसका अपना manthan के आधार पर इसको सिद्ध करने का प्रयास करूँगा कि चाहे अगर आप चार रोटी खाते हैं तो दो रोटी ही खाइए और दो रोटी का दूध खरीदकर भगवान शिव को अर्पित करिए, क्योंकि वही भविष्य है। यही क्रिया हमारे भविष्य की आधारशिला साबित होगी और भविष्य भूत में भी हम इसी को आदि और अनादि अखंड काल से करते भी चले आ रहे हैं। आज के प्रसंग में तो वही चर्चा है जो कई सालों से चली आ रही है कि भगवान शिव को दूध क्यों अर्पित किया जाता है। इस पे कई भाष्य हैं, शिव पुराण भी है और भी बहुत सारे विचारकों ने, आचार्यों ने अपने अपने मत दिए हैं। लेकिन फिर भी हम आज आधुनिक काल में भी ये तो मतलब आदि और अनादि काल से चला आ रहा है। भगवान प्रभु श्री राम जी ने भी जो है भगवान शिव जी की स्थापना की श्री रामेश्वरम में और दूध का ही अर्पण सबसे पहले गंगा जल जी के साथ किया। गंगा जल को दूध के साथ मिश्रित किया गया और फिर भगवान ने भगवान शिव की पूजा की प्रभु श्री राम जी ने। और रामेश्वरम तीर्थ दुनिया का सबसे महानतम तीर्थों में से एक तो है ही। तो अब प्रश्न फिर वही आ रहा है कि आखिर दूध क्यों अर्पित किया जाता है और भगवान शिव की पूजा में सीधे रूप से 36 पदार्थ अर्पित किए जाते हैं, 36।
मतलब तीन छः तीन नौ, और नौ मतलब ब्रह्म स्वरूप है, नौ का मतलब ब्रह्म। तो छत्तीस पदार्थ अर्पित किए जाते हैं। इन छत्तीस पदार्थ में क्या विशेषताएँ हैं और क्या समरूपता है और ये क्यों अर्पित किए जाते हैं, ये एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है। और इसके लिए मैंने काफ़ी अध्ययन किया, मैंने मनन किया और पाया कि कई विचारकों के मत हैं कि सुख शांति के लिए, धन संपदा प्राप्त करने के लिए, पुत्र पुत्रादि प्राप्त करने के लिए, ऐश्वर्य धन संपदा आदि शक्ति प्राप्त करने के लिए, भगवान शिव जी को खुश करने के लिए ये सब पदार्थ अर्पित किए जाते हैं। ये एक बहुत बहुत बृहद विषय है और इस पे वास्तव में बहुत ही अध्ययन होना चाहिए, परिशीलन होना चाहिए और एक तरह से इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। और वास्तव में हम सब बड़े ब्रह्म हैं और ब्रह्म ही आ, मतलब अध्यात्म को हमने जोड़ दिया है। यद्यपि ये पदार्थ चढ़ना तो उतना ही सत्य है जितना भगवान शिव हैं, ये उतना ही आवश्यक है, पूरी दुनिया के लिए आवश्यक है। ये सिर्फ सनातन हिंदू या भारतीयों के लिए ही नहीं, ये आगे जो जलवायु और प्रकृति परिवर्तन की जो महान भीषण समस्या दुनिया के सामने आ रही है, उसका यही हल है और कोई हल दुनिया को दिखाई नहीं देगा अभी कुछ दिनों के बाद। और थोड़ा समय निकलने तो दो, बर्फ़ों को और पिघलने दो, समुद्र का पानी और बढ़ने दो, पेड़ों को और कटने दो, फिर इसके बाद तब आपको भगवान शिव का यथार्थ स्वरूप इस ब्रह्मांड में दिखाई पड़ेगा। इस महत्वपूर्ण प्रसंग को मैं अपने ब्लॉग में इसलिए चर्चा कर रहा हूँ कि जो हमारा चिंतन है और जो हमारा manthan है, उससे ये स्पष्ट है कि शायद बुद्धिमान तार्किक मानव अभी तक इन भारतीयों सनातनियों की इस वैज्ञानिक अवस्था को समझने में अक्षम है और समझने का प्रयास ही नहीं किया। वास्तव में ये एक बहुत ही गूढ़ विषय है और गूढ़ वैज्ञानिक विषय है कि जितना विज्ञान अणुबम को बनाने में लगता होगा, उतना ही विज्ञान इस क्रिया में छिपा हुआ है। इस बार श्रावण मास में पुरुषोत्तम मास शामिल है, तो दो माह का ये श्रावण मास माना जा रहा है। हम समय समय पर भगवान शिव जी को 36 जो तत्व अर्पित किए जाते हैं उनका विवेचन करेंगे और उनका manthan करेंगे और प्रत्येक चीज़ का निष्कर्ष निकालने का प्रयास करेंगे कि ये 36 जैविक पदार्थ जो प्रकृति से ओतप्रोत हैं या प्रकृति के तत्व हैं, ये भगवान शिव को ये सब एक ही उद्देश्य के साथ समाहित किए जाते हैं। वो वास्तव में उद्देश्य की गूढ़ता क्या है और उसमें क्या विज्ञान छिपा हुआ है, इसको हम जानने का प्रयास करेंगे। आप हमारे चैनल से अवश्य जुड़िए और इस पर चर्चा में भाग लीजिए और कमेंट के द्वारा अपने भी विचार रखिए, जिससे ये एक बहुत अधिक चिंतन हो सके और इस पर एक बहुत अच्छा दृष्टिकोण भी दुनिया के सामने आ सके और वो रहस्य खुल सके कि वास्तव में ये भारतीय आदि और अनादिकाल से भगवान शिव के इन इस क्रिया को क्यों करते हैं, क्यों दूध अर्पित करते हैं, क्यों चंदन अर्पित करते हैं, क्यों विभिन्न प्रकार के फूल, सुगंधित फूल अर्पित करते हैं आदि जो तत्व हैं। और मैंने अपने ब्लॉग की शुरुआत एक महत्वपूर्ण विषय से की कि अगर आप चार रोटी खाते हैं तो दो रोटी खाइए और दो रोटी के से ये दूध और इन तत्वों को क्रय करिए बाजार से और भगवान को अर्पित करिए, जिससे मनुष्य का, मानव का भावी जीवन बच सके और जलवायु दंश की समस्या का हम समाधान खोज सकें। हाँ, हमारा चैनल विशेषकर प्रकृति, पर्यावरण और जलवायु के गूढ़ तत्वों को जानने का प्रयास करता है और जन जन में चेतना फैलाने के लिए सक्रिय है। कृपया उत्साहवर्धन हेतु हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, मिलने जुलने वालों को भी हमारे ब्लॉग को भेजें, जिससे सभी में प्रकृति पर्यावरण के प्रति जन जागरण हो सके। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you.